हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को। GSMP clinic and news channel के अंतर्गत फाइलेरिया, फाइलेरियासिस, एलिफेंटाइटिस यानी हाथी का पा, पाँव जैसा यदि पैर आपका मोटा हो जाए और चाहे कितना भी पुराना क्यों ना हो, हमने आपको पिछले वीडियो में एक लाइव किया था जिनका छियासठ साल पुराना उनका फाइलेरिया था, यानी जब वो 15-16 साल के थे तब उनको बीमारी ये लग चुका था और ये बुढ़ापा ओल्ड अवस्था में 2000 आपको 17-18 में जाकर ये बीमारी पूर्णतः ठीक हुआ। यानी छियासठ साल जब फाइलेरिया ठीक हो जाता है तो आप कह सकते हैं कि पुराना से पुराना फाइलेरिया चाहे जितना भी पुराना क्यों ना हो, चाहे कितने दिनों से आपको परेशान करके रखा है, आपका होम्योपैथिक दवा से फाइलेरिया बिल्कुल 100% ठीक हो जाता है। यदि आपको ब्लड में माइक्रोफाइलेरिया पॉजिटिव आ गया है और आप विदेश जाने वाले हैं तो आपको क्या करनी चाहिए? कई लोगों का वीजा, वीजा रद्द हो जाता है, आपको वैलिडिटी जो रहता है उसकी अवधि जो रहती है माइक्रोफाइलेरिया के चलते आपका वीजा रद्द भी हो सकता है। उसमें आपको जब आपका मेडिकल होता है तो एक समय लिमिट के अंदर में आपको उसे उपचार करा लेनी रहती है। तो एक अली जी का जो यूपी के मरीज हैं, हमने उनको दिखाया था पिछले उनका व्हाट्सएप मैसेज में, उनके साउंड को आपके पास हमने रखा था और वो हमने बताया था कि 3 से 6 महीने में आपका निगेटिव हो जाएगा। वो मात्र 40 दिन के दवा से उनका खून में जो माइक्रोफाइलेरिया पॉजिटिव था वो बिल्कुल ठीक हो गया। उनका रिकॉर्ड भी हमारे पास में है, उसको आप जांच परख कर सकते हैं। और कई मरीजों का उपचार चल रहा है, बहुत लोगों को लाभ हुआ है। कई मरीज थोड़ा सा ज़्यादा जिनका मोटा पैर रहता है, किसी किसी मरीज को थोड़ा ज़्यादा देरी में यानी थोड़ा लंबे समय के बाद उनको फ़ायदा महसूस होता है। यानी आपका पैर बहुत ज़्यादा नहीं फूला है, केवल ब्लड में आपको माइक्रोफिलेरिया है तो बहुत जल्द ही आपका ये बीमारी ठीक हो जाता है। यदि आपको फाइलेरिया बहुत ज़्यादा हाथी पाँव, हाथी के समान आपका पैर मोटा हो गया, इसमें थोड़ा वक्त लगता है। जार बुखार आपको आता है, ठंड लगता है काफ़ी ज़्यादा और हाथ फूल सकता है, हाइड्रोसिल फूल सकता है, आँख में लाली आ सकता है, बुखार आता है।
ये सब चार पांच लक्षण जो है आपको आता है। तो यदि पुराना आपको फाइलेरिया है तो कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। हमने लाइव किया था और लिंक मांगेंगे तो हम आपको विश्वास के लिए दे सकते हैं। यानी आपको लिंक मांगिएगा कि छियासठ साल पुराना मरीज किनका ठीक हुआ तो हमने लाइव किया था, वो आप उसे देख सकते हैं। अभी फ़िलहाल अभी दस रोज पहले मात्र 40 दिन में हमने माइक्रोफाइलेरिया जो खून में पॉजिटिव था वो निगेटिव हो गया। अब जो विदेश जाने के में काफ़ी परेशान होते थे माइक्रोफाइलेरिया पॉजिटिव आने के कारण, उनका अब वीज़ा बिल्कुल रद्द नहीं होगा और विदेश भी जा सकते हैं और अच्छे इनकम कर सकते हैं और आत्मनिर्भर बन जाएंगे। अपने देश के लिए, अपने परिवार के लिए आपको कमाने जाने से कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि हमारे ट्रीटमेंट से माइक्रोफाइलेरिया ठीक हुआ है, उसके मरीज भी आपको हमने दे दिया है कि आप उनसे बात कर सकते हैं। कोई भी वीडियो हम बीमारी ठीक होने के बाद ही आपसे हम शेयर करते हैं और कोई भी वीडियो हम काफ़ी ईमानदारी के साथ बनाते हैं ताकि आपको विश्वास हो जाए। कई लोगों को लगता है कि यूट्यूब में फेक वीडियो बनता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। हम कोई भी बात आपसे कहते हैं तो उसका पूरा प्रमाण के साथ मोबाइल नंबर, उस आदमी का एड्रेस पूरा लिखा रहता है, आप उनसे बात कर सकते हैं। उनके रिपोर्ट, जांच रिपोर्ट सारा हम आपको उपलब्ध कराते हैं। यही विश्वास दिलाने का तरीका है। कोई भी आपको, हमारा उद्देश्य ये नहीं है कि हम आपको बीमारी देखें और ये बीमारी आपका ठीक नहीं होता है और आप बड़े बड़े अस्पतालों का चक्कर लगाए उसके बाद ठीक नहीं होता है, तो हमारे फार्मूला से लोग ठीक होते हैं, तो हम इसको आपसे शेयर करते हैं इस बात के लिए ताकि आप भी स्वस्थ हो जाए, ठीक हो जाए, आत्मनिर्भर बने, आप अपने परिवार की खुशहाली के लिए आप मेहनत कर सके और वो मुक्त हो। यही हमारा वीडियो बनाने का और हमारे चैनल का उद्देश्य रहता है। यदि मेरा चैनल आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलेंगे। जय हिंद, जय भारत।